Hello mummies and daddies, welcome back my channel kids and world mommies. तो आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ, अगर आपका बच्चा बोलता नहीं है, वो कम बोलता है, तो आप उसको बोलना ज़्यादा से ज़्यादा कैसे सिखा सकते हैं। देखो, कई पेरेंट्स बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं कि बच्चा जो है कम बोलता है, वो गुमसुम रहता है, तो आप उसको बोलना जो एक कैसे सिखा सकते हैं। देखो, ऐसा नहीं है कि हम बच्चों को कहीं पर भी बैठा करके उनको एक प्रॉपर कोर्स करा सकते हैं कि आपको यहाँ पर बैठना है और आपको जो है बोलना सीखना है, ऐसा नहीं है। आप बच्चों को बार बार बोलिए और बच्चा उसी चीज को बार बार पीछे से रिपीट करता है। पाँच Tips ऐसे बताऊँगी कि बच्चे को आप बोलना कैसे कैसे सिखा सकते हैं। तो वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन बटन को हिट करिए रेगुलर अपडेट के लिए। फर्स्ट है कि आपको बच्चों के साथ खूब ज्यादा बोलना है, मतलब कि आपको बच्चों के संग ज़्यादा से ज़्यादा टाइम को स्पेंड करना है, उनके संग बैठिए, बच्चों के संग मस्ती करिए, खेलिए, डांस करिए, गाना गाइए, कुछ ना कुछ करते रहना है। अब देखो, कई बार ऐसा होता है कि हम बच्चों से बार बार बोल रहे हैं, हमने कई बार बोल दिया, लेकिन बच्चा उस चीज को सुन रहा है, हाँ वो समझ भी रहा है, लेकिन बच्चा जो है रिस्पॉन्स जो है नहीं कर रहा है, तो हमको चिढ़ लग जाती है कि बच्चा रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है, हम छोड़ देते हैं। लेकिन ऐसा नहीं करना है। आप दस बारह बोलिए, बच्चा उसको दस बारह सुनेगा, कम से कम एक बारह तो आपको रिप्लाई जरूर करेगा। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि कई पेरेंट्स जो होते हैं ना, वो थोड़ा कम बोलते हैं, मम्मी और डैडी, तो उसमें भी बच्चे का जो एक नेचर होता है वो थोड़ा कम बोलने का होता है। लेकिन ये चीज़ तो नॉर्मल है। अगर बच्चा बोलता ही नहीं है, आपके घर में जो है काफ़ी सारे लोग हैं, उनसे भी बोलिए, बच्चों से आप बच्चों के जो एक माहौल क्रिएट करिए कि हाँ बच्चों से खूब ज़्यादा बोलिए, बच्चों के संग खेलिए, बच्चों के संग डांस करिए, जो भी आपके जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनसे भी बोलिए कि आप बच्चों से खूब बोलो, खूब बात करो। तो ये सारी चीजें आपको जरूर करनी है। फर्स्ट तो आपको यही करना है, एक माहौल क्रिएट करिए और प्लस बच्चे के संग खूब ज्यादा टाइम को स्पेंड करना है। दूसरी चीज है कि आप एक ही वाक्य को बार बार दोहराइए। जैसे मैं आपको एग्जाम्पल बताती हूँ कि जैसे ये टेडी है, आप बोलो बच्चे से ये कौन है, ये कौन है, देखो इधर देखो, देखो लुक एट मी, ये कौन है, कौन है। तो बच्चा एक बार तो रिस्पॉन्स देखेगा, देखेगा आपकी तरफ, हाँ उसको समझ में भी आ रहा है, आपको आपकी तरफ एक बार देखेगा और कहेगा हाँ टेडी है या मेरा खिलौना है। तो ये सारी चीजें आप बच्चों के संग कर सकते हैं। देखो, अगर आप ज्यादा ही बिजी रहते हैं, आप किचन में काम करते हैं या कोई अदरवाइज कुछ भी काम कर रहे हैं, तो आप किचन में खड़े होकर भी बच्चों से बोल सकते हैं। देखो, किचन में भी बहुत ही सारी ऐसी चीजें होती हैं, फ्रूट्स रखे रहते हैं, वेजिटेबल्स रखी रहती हैं, या चम्मच हो गई, स्पून हो गई, कटोरी, गिलास, या जो दालें होती हैं, कुछ भी आप बच्चों के संग कुछ भी बोलिए। ये मत सोचो कि बच्चा छोटा है ये चीज समझ नहीं पाएगा, आप उनको समझाइए, बच्चों की जो कैचिंग पावर होती है ना, वो बहुत अच्छी होती है। तो आप कुछ भी, बच्चे से जैसे आप चाकू, सब्ज़ी सब्ज़ी काट रहे हैं तो आप बोलो, ये क्या है? नाइफ, ये क्या है? चाकू, ये क्या है? चम्मच, स्पून, ये क्या है? पोटैटो, आलू, टोमेटो, टमाटर, ऐसी सारी चीज़ें आप बच्चों के संग खेल खेल में उनके संग बोलिए। उनके संग आप चुपचाप, आप भी रहेंगे तो बच्चा ऑब्वियसली चुपचाप रहेगा। आप उनके संग खूब ज़्यादा बोलिए और एक वाक्य को बार बार रिपीट करिए। थर्ड है धीरे धीरे और तेज आवाज़ यानी लाउडली बोलें। देखो बच्चे से अगर जैसे आप बोल रहे हो ये पेन है तो आप बोलोगे what is this this is pen what is this this is pen देखो, मेरा ये जो शब्द है बोलने का धीरे धीरे है और तेज है। तो अगर आप बच्चों को तेज बोलोगे, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, जल्दी बताओ जल्दी बताओ, तो बच्चा उस चीज़ को समझ ही नहीं पा रहा, तो वो रिस्पॉन्स क्या करेगा। आप उनको धीरे धीरे बोले, ये क्या है, पेन है, ये क्या है, पेन है। तो धीरे धीरे बोलिए और तेज बोलिए, जिससे बच्चा जो है आपकी तरफ़ अट्रैक्ट होगा, वो देखेगा हाँ कि मम्मा क्या बोल रही है। तो आप ये चीज भी जरूर फॉलो करिए। या आपको लगता है कि बच्चा जो है थोड़ा कम उसको सुनाई दे रहा है या बच्चा एक्टिव नहीं है, तो इस चीज में आप डॉक्टर से जरूर कंसर्न करिए। ऐसा मत सोचो कि मैं थोड़ा तेज तेज बोलूं और बच्चे के जो कान जो है फट जाए एकदम, इतना भी तेज नहीं बोलना है, मतलब थोड़ा आवाज को थोड़ा तेज करना है। बच्चे कोई भी चीज है ना, अट्रैक्टिव चीजों को जल्दी से गैस भी करते हैं और उनका जो इंटरेस्ट होता है ना बच्चों में, ये सारी चीजों में ज्यादा रहता है। तो आप इन चीजों को फॉलो करिए। फोर्थ है, छोटे वाक्य का यूज करें, यानी छोटे सेंटेंस का यूज करें, जैसे come here, come here, keep it up, ऐसे सारी चीजों जो छोटे छोटे, इधर आओ, कम here, come here, इधर आओ, ऐसी चीजों का आप यूज करिए। लेकिन आपको ज्यादा लंबे शब्द नहीं बोलना है, जैसे मैं खाना खा रही थी, मैं फिर वहाँ गई, इतना लंबा आप शब्द बोलोगे ना बच्चे को समझ आएगा, ना बच्चे को उसका जो है प्रॉपर जो है बच्चा आपको रिस्पॉन्स कर पाएगा। अगर बच्चा छोटा है तो उससे आप छोटे छोटे शब्द बोलिए और शॉर्ट सेंटेंस में जरूर बोलिए। लंबे शब्द बोलोगे तो बच्चा उसको रिपीट भी नहीं कर पाएगा और वो आपके जो आपने उससे कुछ पूछ रखा है उसका आपको जवाब नहीं दे पाएगा। क्योंकि जब बच्चे छोटे होते हैं वो पहले एक वर्ड सीखते हैं, फिर वो दो वर्डों को मिलाकर बोलते हैं, फिर वो थोड़े लंबे वर्ड बोलते हैं, तो बच्चा धीरे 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 जो है ग्रो करता है। तो आपको भी उसी तरीके से बच्चे को समझाना है। आपको ये नहीं सोचना है कि मैं तो पूरा शब्द बोल देती हूँ तो बच्चा भी अचानक से ऐसे बोलने लग जाएगा, ऐसा नहीं है। आपको हमेशा बच्चों के संग छोटे छोटे वाक्य यानी छोटे छोटे सेंटेंस में बोलना है। फिफ्थ है लास्ट मोस्ट इंपोर्टेंट बात, देखो बच्चों से जब भी आप बोलते हो हाव भाव का यूज़ ज़रूर करें। हाव भाव यानी जब भी आप उसको कोई पोयम सिखाते हैं तो आप ऐसे बोलिए, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओगे तो डर जाएगी, बाहर निकालोगे तो मर जाएगी। तो बच्चा क्या करेगा ना, आपके हाव भाव को ज़रूर देखेगा। आप जितना हाव भाव यूज़ करेंगे, जितना आप एक्सप्रेशन बच्चे को अपना दिखाएँगे, बोलेंगे, तो बच्चा उस चीज़ को इंटरेस्ट लेगा। आप सीधे सीधे बोल दोगे, मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है। ना बच्चा आपकी तरफ़ देखेगा, ना उसको समझ आएगा। तो आप कोई भी चीज़ समझा रहे हैं बच्चे को तो आप बच्चों के संग हाव भाव का यूज़ ज़रूर करें। मैंने आपको इस वीडियो में फाइव Tips बताए हैं कि आप बच्चे को बोलना कैसे सिखा सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिए और बेल आइकन बटन को हिट करिए रेगुलर अपडेट के लिए। Thank you watching for my video kids and world mummies.